हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक देवतवाल और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है भाई। हम आपको बताएंगे राजस्थान के मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी। जी हां भाइयों, राजस्थान के बांधों में कितना पानी आ चुका है तथा राजस्थान के पिछले 24 घंटे में कहां कहां कितनी बरसात हुई है तथा राजस्थान के अगले 24 घंटे में कहां कहां हाई अलर्ट जारी किया गया है तथा कहां कितना नुकसान हुआ है, उसकी सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो अंत तक पूरा देखना और जो भाई हमसे जुड़ना चाहता है कोने में लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकता है। सब्सक्राइब बटन दबाते ही बेल आइकन जरूर दबाना ताकि मैं अन्य कोई भी नई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। और भाई वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। राजस्थान में यहाँ बारिश का दौर जारी, अगले 24 घंटे में इन जिलों में भारी बरसात की चेतावनी। जी हाँ भाइयों, सीकर प्रदेश में मानसून की बारिश का दौर लगातार जारी है। शेखावाटी में पिछले दो दिन से मौसम के मिजाज बदला हुआ है। सीकर सहित आसपास के इलाकों में देर रात से रुक रुक कर बरसात का दौर जारी है। आसमान में सुबह से ही काले घने बादलों की आजवाई हो रही है। रिमझिम बारिश और ठंड ठंडी हवाओं से यहाँ मौसम सुहावना हो गया है। वहीं लोगों को गर्मी से राहत मिली है सीकर के अंदर। इसी बीच मौसम विभाग ने आगामी 24 घंटे में प्रदेश के कई जिलों में भारी बरसात का अलर्ट जारी कर दिया है। इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की तेज रफ्तार से हवाएं भी चल सकती हैं। तथा सीकर जिले में शनिवार सुबह से ही आसमान में काले घने बादल छाए हुए हैं और हल्की तो कभी तेज बरसात हो रही है। इससे पहले शुक्रवार को भी दिन भर की उमस भरी गर्मी के बाद रात को मौसम बदला और तेज बरसात हुई है सीकर के अंदर। अब हम आपको बताते हैं किन किन जिलों में हाई अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे में प्रदेश के कई जिलों में भारी बरसात की चेतावनी दे दी है। विभाग के अनुसार पाली, जोधपुर, सिरोही, बांसवाड़ा, उदयपुर, झालावाड़, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, राजसमंद, जयपुर में भारी बरसात हो सकती है। शेखावाटी में भी कई स्थानों पर मध्यम से तेज बरसात हो सकती है। तो भाइयों, जिन भी जिलों का हमने नाम लिया है वहां पर हो जाइए आप सावधान। अगले 24 घंटों पर यहां पर आ सकती है मूसलाधार बरसात। अब हम आपको बताएंगे बांधों की खबर। देखो भाई, सबसे बड़ी खबर आ रही है पाली शहर में भले ही मेघ नहीं बरसे हो, लेकिन अरावली की वादियों में ऐसे बरसे कि पश्चिमी राजस्थान के सबसे बड़े मरुसागर में नाना बेड़ा नदी से पानी की आवक शुरू हो गई है। यहाँ हुई बरसात के कारण जवाई बांध का गेज भी तेजी से बढ़ रहा है, जो गुरुवार रात तक 8.80 फीट था, वह सुबह 11 बजे तक अट्ठारह पॉइंट पैंसठ फीट हो गया। जी हाँ भाइयों, जवाई बांध में अट्ठारह पॉइंट पैंसठ फीट गेज हो गया है पानी का। शनिवार सुबह फिर आवक धीमी होने से दोपहर दो बजे बांध का गेज उन्नीस पॉइंट पंद्रह फीट रह गया। इधर इसके सहायक बांध का गेज भी बढ़कर तीन पॉइंट पैंसठ मीटर तक पहुंच गया है, जिसका नाम है सेई बांध। सेई बांध के गेट शुक्रवार दोपहर को ही खोल दिए गए थे। तो भाइयों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है बांसवाड़ा के माही बजाज सागर बांध से। बांसवाड़ा में माही डैम उदयपुर संभाग का सबसे बड़ा डैम है। इसके गेट आज खोल दिए गए हैं। बांसवाड़ा के माही डैम के 16 के 16 पूरे गेट खोल दिए गए हैं। लगातार हो रही बरसात मध्य प्रदेश के अंदर, उसकी वजह से इसमें पानी की आवक लगातार जारी है, जिसके चलते इसके गेट पूरे के पूरे खोल दिए गए हैं।
आपको बताना चाहते हैं, इस बीच कागदी और सुरवानिया बाँध के भी गेट खोल दिए गए हैं। घाटोल का हेरा डैम भी भर गया है। नदी नालों में पानी की तेजी से आवक हो रही है। बांसवाड़ा के कुशलगढ़ में भी एक दिन पहले पाँच इंच बरसात पानी गिरी है। वहीं गढ़ी गढ़ी क्षेत्र में भी चार इंच बरसात हुई है, जबकि सल्लोपाट, दानपुर, अर्थुना में तीन इंच से अधिक बरसात हुई है। इसी दरमियान केसरपुरा, घाटोल, भूंगड़ा, जगपुरा, लोहारिया, बागीदोरा, शेरगढ़, सज्जनगढ़ में भी दो दो इंच बरसात दर्ज की गई है। तो भाइयों, सबसे बड़ी खुशखबरी है, माही डैम के गेट खुल चुके हैं। वहीं आपको बताना चाहते हैं, लगातार तीन दिन से बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, डूंगरपुर में बरसात हो रही है, जिसके चलते वहां पर सभी नदी नालों में पानी की आवक जारी है। तो भाइयों, वहीं आपको बताना चाहते हैं, बांसवाड़ा से सटे डूंगरपुर जिले में पिछले 24 घंटे से रुक रुक कर हो रही बरसात से इससे डूंगरपुर के विश्वविख्यात त्रिवेणी जल संगम बेणेश्वर धाम में नदियां उफान पर आ गई है। इससे बेणेश्वर धाम टापू में बदल गया है। सोम, माही और जाखम तीनों नदियां पानी की आवक से तीनों पुल डूब गए हैं और बेणेश्वर धाम बन गया है टापू। तो भाई, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है जो ये हमने आपको बता दी है। मौसम विभाग की सारी खबर आपको बता दी है। अगर आप भी इसी तरह अपने जिले राज्य के मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी हमसे पाना चाहते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में तुरंत अपने नाम के साथ अपने जिले राज्य का नाम तुरंत कमेंट करें, ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो डालें उसमें आपको कमेंट के अनुसार आपके जिले राज्य के मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी आपको दे देंगे, इसलिए कमेंट जरूर करें। तो भाई हम आशा करते हैं हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप सभी जगह, ताकि सभी भाइयों तक मौसम विभाग की लेटेस्ट जानकारी पहुंच जाए, इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, कोने में लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। सब्सक्राइब बटन दबाते ही बेल आइकन जरूर दबाना, ताकि मैं अन्य कोई भी नई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो वीडियो में आज इतना ही भाई, जय हिंद, जय भारत।